घर में कोई भी सामान या चीज़ लगाते वक्त हमेशा वास्तु का ध्यान रखें, क्योंकि हर एक वस्तु से सकारात्मक ऊर्जा और गलत दिशा होते ही वह नकारात्मक ऊर्जा का प्रवाह करने लगती है। इसी प्रकार दर्पण भी आप सोच समझ कर लगाएँ, कहाँ लगाएँ, किस दीवार पर लगाएँ, किस दिशा में लगाएँ, आइए जान लेते हैं। दर्पण कभी भी पश्चिम या दक्षिण दिशा में नहीं लगाना चाहिए। इसे देखने से व्यक्ति पर बुरा प्रभाव पड़ता है और हमेशा घर में लड़ाई झगड़ा कलह मची रहती है। दर्पण हमेशा वास्तु के अनुसार पूर्व दिशा या फिर उत्तर दिशा में लगाना चाहिए। इस दिशा में लगाने से घर में हमेशा खुशहाली संपन्नता बनी रहती है। ध्यान रखें, घर में कभी भी टूटा हुआ दर्पण नहीं रखना चाहिए और घर में कभी भी कोई टूटा हुआ कांच भी नहीं रखना चाहिए। उसे तुरंत ही फेंक देना चाहिए, वरना यह नेगेटिव एनर्जी बढ़ाता है। आईने को कभी भी गंदा ना रखें। वास्तु के अनुसार गंदा आईना नकारात्मक ऊर्जा देता है। बेडरूम में आप कभी भी दर्पण ना लगाएँ। अगर वह किसी दिशा में लगा भी है तो इस तरीके से लगा हो कि उसमें सोते वक्त आपका कोई भी अंग नजर ना आए, लेकिन फिर भी आप किसी वजह से वह दर्पण नहीं उतार पा रहे हैं तो सोते वक्त उस दर्पण पर कपड़ा डाल दें। अगर आपके घर में तनाव उत्पन्न हो रहा है तो ध्यान दें, आपके घर में कहीं दर्पण एक दूसरे के सामने तो नहीं लगा हुआ। वास्तु के अनुसार यह गलत है। बाथरूम में दर्पण लगाते समय ध्यान रहे कि वह दरवाजे के बिल्कुल सामने ना हो, इससे वास्तु दोष लगता है। घर में कभी भी नुकीले आकार वाले दर्पण ना लगाएँ, ऐसे दर्पण अशुभ माने जाते हैं। भूलकर भी आप रसोई घर में दर्पण ना लगाएँ, क्योंकि वास्तु के अनुसार यह शुभ नहीं माना जाता। इसी तरह की अन्य बातें, उपाय, व्रत कथाएँ जानने के लिए आप हमारा चैनल वास्तुशास्त्र देखते रहें और अगर पसंद आए तो इसे लाइक और शेयर करना ना भूलें। नमस्कार।